27 सितंबर 2014 को भारत के प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने United Nations General Assembly में अंतराष्टे योग दिवस की शिरुवात करने का प्रस्ताव रखा मुझे भारत के प्रधान मंत्री का स्वागत करते हुए बड़ा हर्श हो रहा है आधरनिये प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी मैं आज एक और विशे पर भी घ्रान आकर सित करना चाहते हुए जब हम क्लाइमेट चेंज की बात करते हैं हम होलिस्टिक हेल्थ केर की बात करते हैं हम प्रकुर्दी के साथ जूडने की बात करते हैं हम जब बैक टू बेसिक की बात करते हैं तब मैं उस विशे पर आज विशे स्थुट से आपसे एक बात कहना चाहता हूँ योग हमारी पुरांतन परंपारे अमुल्य देने योग मन वशरीर विचार वकर्म संयम वउपलब्दी की एकात्मता का तथा मानव वप्रकुति के बेच सामन जसका मूर्त रूप है योग केवल व्यायाम भर न होकर अपने आपसे तथा विश्व वप्रकुति के साथ तादात्मय को प्राप्त करने का माध्यम है यह हम में जागरुकता उत्पन करके जल वायू परिवर्तन से लड़ने में सहायक हो सकता है आईए हम एक अंतर राष्टिय योग दिवस को आरम करने की दिशा में कार्यक करें भारत में योग का आरम पाँच हजार साल से भी पहले हुआ था और आज ये आधोनेक जिम्स, स्कोलों और पार्कों में भी यानि हर कहीं नजर आने लगा है योग आज पूरी दुनिया में स्वास्थ को बनाई रखने का एक संपूर्ण माध्यम बन गया है योग लाखों लोगों को स्वास्थ्य, संतुलन, सामन जस्य और आंतरिक शांती और खुशी हासिल करने में मदद करता है योग धार्मिक, भोगौलिक, जातिय और नसली सरहदों से आगे बढ़ कर हम सब को ज्यादा सीहत मन्त, शांत और सामन जस्य पूर्ण इंसान बननी में सहायता करता है जिससे हमारा ये ग्रह ज्यादा टिकाओ और शांती में बन सकेगा लेकिन योग आखिर है क्या और इसे कैसे अमल मिलाया जा सकता है क्या योग वास्तव में हमें खुद से और प्रकृती से सामन जस्य से बनाने में मदद कर सकता है तो आईए चले योग से जड़ी स्यात्रा भर हर साल फर्वरी में पूरी दुनिया से हजारों लोग हिमालय के आचल में बसे भारत के सबसे पवित्र नगरों में से एक रिशिकेश आते हैं ताकि योग का अनुभव कर सकें, उसे सीख सकें और उसे एक दूसरे से बाट सकें एक सब्ताह तक चलने वाले इस अंतरराश्ट्रिय योग फेस्टिवल में पचास से भी अधिक देशों से योगी आते हैं और योग गुरुओं के सानिध्य में वरक्शॉप, मेडिटेशन और कक्षाओं में हिस्सा लेने के साथ साथ उनसे विचार विमर्श भी करते हैं आज दुनिया में ये कहीं भी योग गुरुओं का सबसे बड़ा और अंतरराश्ट्रिय स्वरूप वाला सम्मिलन है जब मैं भारत आई तो मैंने सीखा कि एक सामन जस्से के तौर पर योग का मतलब क्या होता है और जल्दी ही भारत में मेरा ये योग केवल शरीर तक ही सीमित नहीं रह गया बल्ग उसके साथ दिमाग, विचार, भाव और आत्मा भी जुड़ गई भारत में ही मुझे असली योग का दर्शन हुआ यानि इश्वर से हमारा मेल मैं हमेशा बिमार रहती थी पर इसका कारण नहीं जानती थी मैंने दवाईयां छोड़ दी और योग शुरू कर दिया मुझे लगता है जीवन उसके बाद से ज्यादा बहुरंगी और सार्थक हो गया है मैं अंतरराष्ट्री योग फेस्टिबल में आठवी बार आ रही हूँ मैं योग गुरूओं और अध्यापकों के पास उनसे सीखने अधेयन करने परिपक्व और विक्सित होने के लिए आती हूँ हमारे लिए योग का मतलब है एकता और प्यार अंधरूनी प्यार और शांती जब मैं विद्यार थी था तो बीमार हो गया था फिर मुझे योग के बारे में पता चला मैंने योग शुरू किया मेरी सेहत फिर पूरी तरह ठीक हो गई मैं फिर पहले से काफी सेहत मन दो गया मुझे काफी हरानी हुई तो फिर योग में मेरे दिल्चस्पी बहुत बढ़ गई लेकिन इसकी शुरुआत कहां से हुई इनसान हमेशा से ही प्रकृती के साथ तालमेल बना कर जीने की मुश्किल कोशिश करता आया है वजह ये कि हमारे ग्रह या हमारे लिए जो बात सबसे अच्छी है हमारी जरूरती अकसर उसके उलट होती है भारत की लंबे इतिहास में कहीं मानव और प्रकृती के बीच वाले इस सामन जस्य पूर्ण हिस्से का रुख अंतर मुखी हो गया और अंतर की इस यात्रा को ही योग कहा गया योग की शुरुवात के चिंध पांच हजार साल से भी पहले सिंधु सरस्वती घाटी की सभ्यता में मिलते है पुरा तत्ववेताओं को ऐसे उकेरे गए द्रश्य, मोहरे और चीजे मिली जिन पर योग जैसे मुद्राएं और अभिवादन आदी मौजूद थे और जो बाद में मिले पशुपती, रूद्र और भगवान शिव के विवरणों से मेल खाते थे शिव को सबसे पहला और मौलिक योगी माना जाता है जिन हुने मानव को योग की कला और विज्ञान से परिचित कराया था ये संबंध आज भी साधूं, योगियों और भारत, तिबबत और नेपाल की यात्रा करने वाले मनिश्यों में नजर आता है योग शब्द संस्कृत का है और लगभग एक हजार इसा पूर वाले वैदिक काल में आम चलन में आया ये शब्द युज से निकला है, जिसका मतलब है बांधना, चीजों को एक जगा लाना, संयोजित करना या थामना योग का लक्ष है हमें खुद को अपने और प्रकृति के साथ दुबारा से संयोजित करना, स्रोत की और लोटना योग से जुड़ी सोच का मूल सांख्य दर्शन में है, जिसके अनुसार ये ब्रम्भांध पुरुष और प्रकृति या चेतना और प्रकृति के बीच एक द्वैत है योग पूरी भारत में ही काफी जाना पहजाना था और इसका जिक्र फिर वैदिक रंथों में मिलने लगा, विशेशकर उपनिशद में और उस दौर की बौध और जैन सिक्षाओं में भी उपनिशदों में चार तरहा की योग बद्धतिया है मंत्र यानि पवत्र ध्वनियों को बार बार उच्चारन करना परम शक्ती से संपर्ग जिसे लए या भक्ती संबंध कहते हैं हट या आंतरिक उर्जा को चैनलाइज करना और राज योग इसे ही ध्यान या अश्टांग योग भी कहा गया आज दुनिया भर में मौझूद योग के सभी स्कूलों का संबंध ऐसे ही किसी ना किसी एक सिध्धान से है दूसरी सदी इसा पूर्व में योग के संदेशों को एक लिखित ग्रंद का रूप दिया गया था जिसे पतंजली के योग सूत्र कहा जाता है अब योग के बारे में बताते हैं योग का मतलब है मस्तिश में मौझूद सामकरी में आ रहे परिवर्तनों को स्थिर करना ताकि व्यक्ति को अपनी सच्ची और वास्तविक स्थिती का अनुमान हो सके पतंजली के अनुसार योग का उद्देश है भौतिक जगत से जुड़े लगाव पर विजय पाना ताकि अपनी सच्ची चेतना को प्राप्त किया जा सके तेत्रिय उपनिशद के अनुसार व्यक्ति कोशों की पाँच सदहों से बनता है जो एक साथ मिलकर काम करता है जब ये कोश असंतुलित हो जाते हैं तो फिर इससे उत्पन होते हैं रोग, असामन जस्य और स्वास्थि में गड़बड़ी लेकिन जब योग के जरिये इन्हें एक साथ लाया जाता है तो उससे प्राप्त होता है संपून स्वास्थिय, ध्यानस्त मस्तिश्क और विशुद्ध आनंद इनकी केंद्र में है भौतिक शरीर या अनमयकोश इसके अलावा होती है जीवनी शक्ती या उर्जापुंज जिसे कहते हैं प्राणमयकोश मानसिक चेतना या मस्तिश्क का जगद भी होता है जिसे मना मया कोश कहा जाता है इसके अलावा उच्च मस्तिश्क भी होता है जिसे विज्ञानमयकोश कहा जाता है और सबसे अंत में होता है अंतिम या संपून अवस्था जिसे आनंद मै कोश कहा जाता है प्राण हर जीव की जीवनी शक्ती की प्रमुक उर्जा होती है जो इन सभी सतहों के बीच खूमती रहती है और उन्हें आपस में जोड़े रहती है पहला अंग है यम ये योगी को निर्देशित करता है कि उसे दुनिया में क्या नहीं करना है दोसरा अंग है नियम या योगी को अपने जीवन में क्या करना और क्या सोचना चाहिए तीस्टा अंग है आसन या प्राणिक उर्जा को संचालित करने और मस्तिश्क को शांत करने के लिए आज अधिकतर लोग इसे ही योग समझते हैं चौथा अंग है प्राणायाम या पाँच कोशों के माध्यम से प्राण को सांस के जरिए प्रवाहित करना प्राण पूरे ब्रह्मान की जीवनी शक्ती है और ये पद्धती ठीक ठाक रहने और संतुलन के लिए आवश्यक है इसके बाद बारियाती है प्रत्याहर यानी आत्म नियंतरन अथवा ज्यानेंद्रियों को पीछे खीचना, संसार से विमुख और संतुलित रहना अंतिन तीन अंगों को अंतरन कहा जाता है क्यूकि ये योग के आंतरिक अंग हैं ये मस्तिश्क को नियंतरत करते हैं धारणा, मस्तिश्क को एक ही विचार या वस्तू पर केंद्रित करने की पद्धती है। ये आपकी सांस, कोई चीज, कोई शब्द या कोई छवी हो सकती है। ध्यान, गहरे मेरिटेशन की वो अवस्था है जहां व्यक्ति को अपने शरीर, अपने मस्तिश्क, अपने आसपास की स्थितियों का ध्यान रहता है और वो संपून स्थिर्ता की ओर बढ़ता रहता है। और आखिर में योग का अंतिम अंग होता है समाधी या पूरी तरहा जजब और स्थिर मस्तिश्क, जहां ध्यान लगाने वाला उसके ध्यान की वस्तू और आसपास की सभी चीज़ें एकाकार हो जाती हैं। समाधी से आगे योगी को कैवल्यम या संपून स्वतंत्रता और आनंद की प्राप्ति होती है। जब हम ध्यान करते हैं तो हमें एक बहुती सुन्दर उर्जा की प्राप्ति होती है और अपने अंदर परिवर्तन महसूस होता है। ये परिवर्तन हमें एक बहतर इंसान से एक बहतर समाज बनता है। दर्ज करने, इसका प्रचार प्रसार करने और दुनिया को क्लासिकल तथा पारंपरिक योग सिखाने के लिए की. ये इंस्टिट्यूट योग में डिपलोमा और डिगरी प्रतान करता है और ये भारत और पूरी दुनिया में अध्यापकों, स्कूलों और पध्धतियों के एक नेट्वर्क को संचालित करता है. विश्व स्वास्थ संगठन ने योग को भारत की एक पारंपरिक चिकित्सा प्रणाली के तौर पर मान्यता दी और इस संस्था को पूरी दुनिया में मौजूद सभी सदस्य देशों के बीच अपनी शोट चारी रखने और संदेशों को फैलाने के लिए धनराशी दी जा चाहिए इंस्टिट्यूट ने योग मुद्राओं, संदेशों, ग्रंतों और तकनीकों की सबसे बड़ी डिजिटल लाइबरेरी भी कायम की है भारत के लंबे इतिहास के दौरान योग रोज मर्रा के जंदगी का एक महत्वपूर्ण हिस्सा रहा है और ज्यादत धर्मों और विचारधाराओं ने अपने अनुष्ठानों और तौर तरीकों में इसकी पद्धतियों का उप्यों किया है मध्य योग में दो महान भारतिय अध्यापकों ने योग की पद्धति को पुनर जीविद किया आठवी सदी में आदिशंकरा ने उपनिशदों और योग को फिर से लोगप्रिय बनाया और नात्संप्रदाय के गोरक्षिनात ने भी लगभग इसी समय हट योग को फिर से बहाल किया अठार्वी सदी तक योग की पद्धति काफी अलग थलग होकर कुछी लोगों तक सीमित रह गई थी और अधिकतर भारती नागरिकों के जीवन से ये लुप तो हो चुकी थी फिर बीसमी सदी में ही योग ने कमाल की वापसी की योग भारत की ओर से दुनिया को एक भेट है 1890 के दशक से भारत के कई अध्यापक योग को दुनिया के सामनी लाए जैसे की 1893 में स्वामी विवेकानन्द जिन्होंने दुनिया का परिचय वेदान्द और राज योग से कराया और 1920 में स्वामी योगानन्द ने दुनिया को क्रिया और कुंडलिनी योग से परिचित कराया स्वामी शिवानन्द, स्वामी रमा, स्वामी सचीदानन्द, स्वामी कुवालयानन्द, श्री योगींद्र जी और अन्य महान योगियों ने योग के गहरे पहलूं का पूरी दुनिया में प्रचार प्रसार किया बीस्वी सदी के एक बेहत प्रभावशाली योग गुरू थे श्री कृष्णा माचारिया, जो मैसुर के महराजा के नीची अध्यापक थे और उन्होंने भारत में पहली बार 1930 के दशक में हाठ योग के सार्जनिक प्रदर्शन करना शुरू किया उनके विद्यार थी BKS अयंगर के पत्तिभा जोईस और उनके पुत्र देशिक अचारिया योग के तीन प्रमुक प्रचारक बने और उन्होंने योग को पुरी दुनिया में फैलानी में मदद की अयंगर योग और जोईस के अश्टांग विन्यास स्कूल अमरीका और योरोप के प्रमुक योग स्कूल बने और 1965 में अयंगर की पुस्तक लाइट आन योग योग के सिलसले में दुनिया की पहली गाइड बनी और सत्रा भाशाओं में इसका अनुवाद किया गया योग को कभी पूरी तरह से भुला दिया गया था लेकिन मुझे खुशी है कि आज ये हर कहीं नजर आता है कम से कम इस सिलसले में शुरुआत तो की गई है और मुझे पूरा यकीन है कि अगर शुरुआत हो जाए तो बेशक वो आरंभ में मामूली हो लेकिन धीरे धीरे य योग की जड़े और मजबूत होती जाएंगी आज योग इन शुरुआती अगरणी लोगों से कहीं आगे निकल चुका है श्री श्री रवी शंकर, पुझ्य स्वामी जी, बाबा राम देव, स्वामी निरंजन और सत्गुरु जग्गी वासुदेव जैसे योग गुरु पुरी दुनिया में क्लासिकल योग की लोगों जलाए होए हैं क्लासिकल चुका है क्लो है वाङ्प प्रिजल प्रिRadा की वाव योगा फ्क्रम्ः कुल्पोंन भुझ्य है ताप पुर प्रिजम में होगा हुanch क्लासिकल, स्वाप में यो खिग्य प्रिए श्राए हाई क्लाक क्लो है क्लो प्र्विस, ह CAW प्रह कामी है कर दो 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 अपनी चटाई पर बैठकर मैं आम तोर पर उन बहुत सी चीजों के बारे में सोचता हूँ जो मेरे सामने चुनौतियों पेश करती है दिमाग बहुत सारी चीजों के बारे में सूचता है जब आप चटाई पर होते हैं योग सिर्फ तभी आपके साथ नहीं होता योग आपके भीता रहता है मैंने ये दिखा है और मैं ये समझ गया हूँ कि आप खुद को बदल सकते हैं और एक बहुत अच्छे इंसान बन सकते हैं आज विज्ञान और इलाज की मुख्य धारा भी योग के फाइदों को समझ रहे हैं भारत में योग की स्वस्थ करने की शक्तियों के बारे में लोग हजारों साल से जानते हैं और आयुरवेद के साथ मिलकर ये भारत में बीमारियों को रोकने, चेतनता को और बढ़ाने तथा तंदुरुस्ती को ठीक रखने के सिलसले में बेहद महत्व पून रहा है साथ ही ये योगी को स्वतंतरता भी देता है निमहेंस भारत का एक जाना माना तंत्रिका विज्ञान संस्थान है जहां योग पर हुई गहन शोट से कमाल के नतीजे सामने आए हैं हमने मराई का इस्तिटिक पर होने वाले योग के परभा़ों की जाँच की है योग करने के बाद मस्तिश्क के कुछ हिस्सों की हालत बेहतर हो जाती है इसके अलावा ऐसे भी स्थितियां देखी गई हैं जहां ओम का उचारन करने से मस्टिश के कुछ हिस्सों में बडलाव आता है और उससे इनसान बेहतर बन जाता है जब आप ओम या किसी और शब्द का उचार करते हैं जब आप कुरान पढ़ते हैं बाइबल पढ़ते हैं जब आप इसे उचे स्वर में पढ़ते हैं तो शब्द आपके कानों में गूँजने लगते हैं कालों से विद्धुतिय गते विधी नीचे आकर फिर उपर की ओर चढ़ने लगती है उपर चढ़ते वक्त ये शरीर को शांती देती है योग की वैज्ञानिक और उपचार संबंधी शक्ती से जुड़ा एक और जाना माना भारतिय शोद संस्थान है जिसे स्थापित किया था नासा के एक पूर्व विज्ञानिक डॉक्टर एच नागेंद्र ने ये योग और नियूरो फिजियोलोजी में गहन शोद करने वाला एक पंजिकरत केंद्र है इसे भारतिय चिकित्सा अनुसंधान परिशत से मानिता मिली हुई है ये योग सिखाता है नियमित रूप से अंतराष्ट्य शोद पत्र निकालता है और आरोग्य धाम चलाता है ये एक अनूठी योग चिकित्सा अनुसंधान स्वास्थे केंद्र और अंतरंग रोगी सुविधा है ये सिद्ध हुआ है कि योग चिंता और तनाव घटाता है तथा हमारे मस्तिष्क और हमारे जीन्स की गतिविधियों को काफी हद तक प्रभावित करता और सुधारता है मैं बड़ी मुश्किल से ड्रक्स के चंगल से चूटा था और एक दिन सैन फ्रांसिसको की एक सड़क पर जा रहा था कि मैंने वहां एक बोड पर योग शब्द लिखा देखा और वहां एक महिला योग सिखा रही थी वह महिला अपने शरीर को मोडने लगी मुझे लगा कि वो अपने शरीर को इस से ज्यादा भला और क्या मोड पाएगी लेकिन वो तो उसे बड़ी शालीन था और आराम से मोडती ही गई मुझे लगा ये सचमुच आज़ाद हैं मैं क्योंकि ड्रक्स का शिकार हो चुका था तो मुझे भी आजादी चाहिए थी मैं पूरी जिन्दगी जो चीज ढूनता रहा था मुझे वो उसी चीज की जीती जागती मिसाल लग रही थी तो ये चीज मुझे इतनी अकर्शक लगी कि मैंने फौरण विन्यास योग का अभ्यास शुरू कर दिया योग करने से जीवन में संतुलन, खुशी और आजादी मिलती है और फिर व्यक्ति जीवन को पूनता के साथ जी सकता है आज दुनिया में पहले से कहीं जीदा लोग योग को अपनाते जा रहे हैं तो हो सकता है कि पूरी दुनिया में ही हमें लोगों की चेतना में बदला वाता दिखाई पड़े जिस से हमारा ग्रह कहीं जीदा संतुलित और सामन जस्यपून हो जाए योग करने वाले लोग कहीं ज्यादा चेतनु भोकता, बहतर इंसान, पर्यावरण के प्रती ज्यादा जागरूक और अच्छे नेता बन जाते हैं यही योग की शक्ति है और ये केवल दुनिया का कल्यान ही कर सकता है 11 दिसंबर 2014 को संयुक्त राष्ट्र ने एक प्रस्टाफ पास करके 21 जून को अंतराष्ट्रे योग दिवस खोशित कर दिया 117 देशों ने इस प्रस्टाफ को सह प्रायोजित किया है संयुक्त राष्ट्र के इतिहास में ये एक कीर्थिमान है कर दो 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 कि अ oraz हम कि खुए कि अ कि टुए कुए अ